कि यहां पर देखेंगे स्विंग टेडिंग के वीडियो को लास्ट तक देखेगा काफी इंफॉर्मेटिव होने वाला है कि यहां पर यहां पर कुछ वीडियों मैंने बनाए थे यहां आप जाकर सकते हो एंड अभी आप देखो अभी रिसेंट्ल लोग ने इन सारे स्टॉक्स को कवर किया था मिन्स अपनी अनलीशिस में दिया था अप सब में देख सकते हो कि काफी अच्छे हमें यहां से हो गया इंफोसिस में भी सेम है विप्रो ने सिंगल दे दिया ठीक है और पी पील में भी हमारा जो ट्रेट था एक्जिक्यूट हो चुका है और इस जैक में 10 परसेंट का रिटर्न है इस जैक हो गया यहां पे सीडी एसल यह सारे तो इन्वे आप देखो बड़े मुव आये हैं तो जब भी मिट कैप में काम करो तो थोड़ा बड़े टार्गेट रखो और जब भी आप लार्ज कैप में काम करो भी प्रो इंफोसिस से एल टैक तो इसमें थोड़ा सा आपको ट देखोगे 9% के रिटन दे चुका था उसके बाद में दोस्तों यहां पे जब मार्केट में पैनिक आया थी न्यूज एंड ग्लोबल सिनारियों खराब थे जो जापान वाला न्यूस था तो फिर यहां पे मार्केट गी राबर क्यूंकि स्टॉक इस ट्रॉंग है ठीक है यहा साइट के लिए बहुत अच्छी इंट्री हो गया आपके लिए अधर पॉइंट क्या है इंपोर्टेंट यहां पे एक नया बुलिश डे रहा है ठीक है बेसी के लिए जैसे यह रेसिस्टेंस ब्रेक होते हैं 2686 हमको यह स्टॉक और भी उपर जाता हुआ दिखाई देगा इसको फिर जाना चाहिए क्यों ऐसा मैं बोला हूँ क्योंकि अगर मैं 20 EMA को यहां पर प्लॉट करता हूं तो आपको समझ में आगा कि स्टॉक इस तरीके से 20 EMA के पहले नीचे था अब यह उपर जाके उसी से ही रिवर्स हो रहा है तो यहां पर जाएगा तो इसको यह जो 20 EMA है इस पर जैसे ही आएगा आप यहां पर ले सकते हो या फिर इसको बस ब्रेक होने तो एक अच्छा ट्रेड आपको मिल जाएगा अधर्वाइस दोस्तों यह जो इंपोर्टेंट जो मैंने गैप बताया आपको दिए आपको पता सब कुछ होना चाहिए तो यह इस पर्टिकुलर एरिये से यह अगेन उपर जाए तो यह एक इंपोर्टन जोन है इसको याद रखना ठीक है और चलिए अब नया एनलेसिस बताता हूं और प्लीज वीडियो को जरूरू लाइक करिएगा अगर यह अच्छा लग रहा है अब मैं स्विंग टेडिंग के स् लिए एस्टा माइक्रोवेब एंड कितना ही सुन्दर यहां पर नमें बंता हुआ दिखाई दे रहा है और यहां पर देख लेते पर लेंट कंपनी करती क्या है अब दियान से उतर गया है दोस्कों यहां पर आप ट्रेडिंग में जाके देख सेब्सक्टेंशल में तो यह यह पर्टिकुलर्ली यहां पर कितने स्टेज यह भागाता है यहां पर एक रेंज जो इसने बनाया है यह काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है इस रेंज का ब्रेक आउट हुआ है प्लस हम लोग और भी कंफर्मेशन देखेंगे यहां पर फोर आवर पर देखते हैं क्या द हैं ठोड़ा सापको पेशन जरूर रखना पड़ेगा बट यहां पे अच्छा मुग आ सकता है तो इसको जरूर से आप ध्यान में रखेंगे अगर यह अनले से लगा है तो प्लीज लाइक करिएगा और यहां पर भी सेम आइडिया है ठीक है मैं वन डे में आपको नहीं द बुलिज डाइवर्जेंस है ठीक है यहां पर यहां पर एक पॉज और फिर एक ग्रीन तो यहां पर यहां पर यहां पर कभी मैं वीडियो बनाऊंगा ताकि आपको लिए प्राइस फेर वैल्य गैप पर आया और ऊपर निकल गया ठीक है तो यह सारी चीज़ें तो यह आपको द्याद रखनी पड़ेंगी और नीचे भी कुछ यहां पर गैप से कुड भी पॉस्बल कि इसको भी फिल कर सकता है तो यह भी माइंड में रखना होता है आपके लिए सपोर्ट है तो इसलिए आप देखें आप यहां से प्राइस उपर जा रहा है लोबर टाइम फ्रेम में चलके एनालिसिस देख लेते हैं क्या करना है ठीक है आप देखोग सब्सक्राइब करना है तो मेरे कर सकते हो अपना रिस्क वीवाड देखके आप वहां पर लेवल पर भी बाय कर सकते हो क्योंकि यहां पर कफी अच्छा कि हमें दिखाई दे रहा है तो यह स्विंग से ही मार्केट प्राइस चेंज करती है अब देखें आरसाइए नीचे है तो यह हो सकता है कि आपको थोड़ा टाइम यहां पर स्पैंड करना ठीक है तो लेट सी यहां पर कुछ माल आप उठा सकते हो बागी नीचे आता है इस सपोर्ट से फिर बांस होता तो इधर पर भी उठा सकते हो तो इस तरीके की अप्रोचेश होती है कभि किसी और वीडियो में हम लोग सारी अप्रोच की बात करेंगे कि क्या क्या हमारी अप्रोच होनी चाह ट